चलिए शुरुआत कर लेते हैं कोशिका के बारे में। कोशिका क्या होती है, क्या कार्य होते हैं इसके, कौन-कौन से इसके अंग होते हैं, किसने खोज की, कब और कितने समय पहले की। चलिए देखते हैं। आइए, कोशिका जीवन की मूल इकाई, cell the fundamental unit of life. देखते हैं, कोशिका जो है जीवधारियों की जैविक क्रियाओं की रचनात्मक तथा मौलिक इकाई है। इसको हम संरचनात्मक तथा मूल इकाई भी कह सकते हैं। रचनात्मक कैसे? क्योंकि इससे ही पूरे मनुष्य की या फिर किसी भी जीव की क्या हुई है, रचना हुई है। क्योंकि मैं कई बार बता चुका हूँ कि सबसे पहले सेल, सेल से मिलकर ऊतक, ऊतक से मिलकर अंग, अंग से मिलकर एक अंग, अंगों से मिलकर अंगतंत्र, इस तरह से एक जीव का पूरा निर्माण होता है। तो इसका क्या मतलब हुआ, जीवन की मूल इकाई क्या हुई, आपकी कोशिका ही, कोशिका से मिलकर ही पूरा जीव बनता है। ठीक, कोशिका एक विशेष प्रकार की पारगम्य कला या मेम्ब्रेन से घिरी होती है। मेम्ब्रेन क्या होती है, एक झिल्ली की तरह होती है, तो उससे घिरी होती है। इससे इसमें यानी कि जो कोशिका होती है, कोशिका में अपने आप प्रजनन करने की क्षमता होती है, यानी कि सेल्फ रिप्रोडक्शन। ठीक, इस मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी, मनुष्य के शरीर की बात हो रही है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी कोशिका की अगर बात की जाए तो उसको हम कहते हैं कोशिका तंत्र, वो तंत्रिका कोशिका, जो कि मनुष्य में या कहें किसी भी इंसान में सबसे बड़ी कोशिका होती है। और अगर इस पूरी दुनिया की अगर बात की जाए कि पूरी दुनिया में जितने भी जीव जंतु पाए जाते हैं उनमें सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है, तो वो आपकी शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका होती है। यह सबसे बड़ी और सबसे भारी कोशिका भी होती है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों की, ये मुर्गी का अंडा है, ये शुतुरमुर्ग का अंडा है। मुर्गी का जब अंडा है तो आप जब एक का अंडा अगर उबालते हैं तो उससे आपका पेट नहीं भरेगा, लेकिन शुतुरमुर्ग का अंडा है तो उससे आप मोहल्ले को भी खिला सकते हैं, उसके काट के दो दो पीस सबके गली मोहल्ले में बांट सकते हैं। ठीक है, तो इतनी बड़ी होती है। तो एक सेल होती है जो कि सबसे बड़ी होती है। ठीक है, चलिए, कोशिका आकार, कोशिका आकार, आकृति, संख्या के आधार पर जीवों में अलग-अलग होती हैं। यहाँ तक कि किसी एक जीव के शरीर में अलग-अलग कोशिकाएं हो सकती हैं। यहाँ तक कि किसी एक जीव के शरीर के अंगों की कोशिकाएं भी अलग-अलग प्रकार की हो सकती हैं। ठीक है।